नमस्कार दोस्तों, हरियाना विद्धाल्य शिक्षिया बोर्ड बिवानी सभी के डाउट किलियर करने वाला हूँ मात्र एक वीडियो में बहुत सारे कमेंट आते हैं आप सभी के मेरे पास और मैं सभी के कमेंट का रिपले नहीं दे पाता हूँ इसलिए ये वीडियो बना रहा हूँ आप वीडियो जन तक जरूर देखीगा लाइक नहीं कि तब लाइक कर दे चैनल पर नहीं हैं सब्सक्राइब कर लेजिगा अरियाना बोर्ड से जुड़ी परते एक जानकारी एजुकिसिन नोरिटी पे सबसे पहले पाने के लिए आप सभी के मोस्ट इंपोर्टेंट कमेंट आते मेरे पास कि सर्ट 10th 12th एकजाम होंगे या नहीं फाइनल बता दीजिए ये हम इसमें काफ़ी प्रेशान हो रहे हैं 10th 12th के अरियाना बोर्ड के एकजाम होंगे या फिर नहीं हमें फाइनल बताईए तो बही मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ जानकारी जहां तक मिली है आपके एकजाम नहीं होंगे आपके एकजाम नहीं होंगे ठीक है बही या आप सभी के लिए बड़ी आपके एकजाम नहीं होंगे ओफीशल नोटिस भी साइट में डाल दिया जाएगा जैसे ही कोट का फाइनल डिसिजिजन आता है फिलाल कोट ने इस पर रोक लगाई हुई है उसके बाद आपका मोस्ट इंपोटेंट मेरे पास काफी कमेंट आते हैं कि सर रजल्ट कब जार आता है कि हम आपके एकजाम नहीं लेंगे ओफीशल नोटिस डालेगा उसके बाद जो दस्वी का परिणाम है वो तो तकरीबन तयार ही आपको पहले पता था कि आठ तारी को गोशित करने की बात कई गई ती जून में तयार है उसको तो उनले किलिक करना है ठीक है उनले कि महीने के 20 तारीक के आस्वास आपके 12 एंटेंथ की रजल्ट रिलीज कर दी जाएंगे जहां तक जानकरी मिली है उसके बाद मोस्ट इंपोर्टेंट क्यूसे नहीं सर कोविन 19 जो परतियोगता करवाई गई थी अरियाना विदाले शीक्षे बोल के द्वारा उसका फाइनल रिलीजट कब जारी किया जाएगा तो आपको उसके इनाम भी दे दिये जाएंगे और आपको मार्क सीट भी परदान की जाएगे क्या मामला कोर्ट में पोच्चा है बिल्कुल आपका एक्जाम ना लेने का मामला जैलर्ड का मामला कोर्ट में पेंडिंग है जहां तक कोट अपना फैसला सुनाता है रोक तो लगाई हुई है एक्जाम पर फाइनल डिसिजन देता है कि आप एक्जाम मत लीजिए भई तो आपका रेजल्ट गोशित कर दिये जाएका टेंथ का ट्वेल्थ के लिए एक दो दिन और लग जाएंगी या फिस दोनों को कठा ही दे दिये जाएगा यह इसमों इन्पोटेंट आपके कोईसन थे और आपके कोई क्यूशन हो तो नीचे कमेंट बोक्स पर उसके कमेंट कर द दिया